दोस्तो 29 अगस्त को देश बर में राष्ट्य खेल दिवस मनाया गया ने सिर्फ आम लोग बलकि देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और कई फिल्मी सतारों ने अपने अंदाज में इस खास दिन को मनाया पियम मोदी ने राष्ट्य खेल दिवस पर फिट इंडिया मोवमेंट का शुबारम किया इस अभियान का हिस्सा बोलिवुड अबिनेत्री शिल्पा सेट्टी भी रही शिल्पा सेटी ने Fit India Movement के लिए परधान मंतरी निरेंदर मोदी की तारीफ की है शिल्पा सेटी ने दिल्ली में हो रहे परधान मंतरी निरेंदर मोदी के Fit India Movement आयोजन में हिस्सा लिया इस दोरान शिल्पसेटी ने मीडिया से बात करते हुए, फैंस से आगरे करते हुए कहा मेरे साथ परधान मंत्री की इस पहल से जुड़े Fit India Movement का मतलब हपते में 3 दिन 20 मिनट तक वियाम करना है इस कोशिश से आपको जल्द ही बदलाव देखने को मिलेगा शिल्पसेटी ने आगे कहा स्वस्त रहो, मस्त रहो, यही मेरा फिटनेस मंत्र है इस भागदोर भरी जिंदगी और परतियोगी दुनिया में फुद को फिट रखना बहुत ज़रूरी है इसलिए मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरे साथ मानिया परधान मंत्री नेरे नर्मोदी की पहल फिट इंडिया मूवमेंट के साथ जुड़े गोरतलब है कि शिल्पसेटी को फिट इंडिया मूवमेंट की सलाकार समीती की सदस्ते भी बनाया गया है समीती की सदस्य होने पर शिल्प सेटी ने कहा मैं परधान मंत्री की इस मूवमेंट की सलाकार समीती का हिस्ता बन कर खुद को गर्वित मैशूस कर रही हूँ आपको बता दे की फिल्मों के अलावा शिल्प सेटी अपने फिटनेस की वज़े से हमेशा चर्चा में रहती है बीते दिनों शिल्प सेटी को पतले होने की दवाई का विज्यापन करने के लिए 10 करोर रूपे का ओफर मिला था लेकिन उन्होंने इस ओफर को ठुकरा दिया था दवाई का विज्यापन ने करने पर मद्य परदेश के पूर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान ने शिल्प सेटी की तारीफ की थी उन्होंने शिल्प सेटी के ट्विटर पर तारीफ करते होे लिखा समाज के परति सेलिवरिटी की भी जिम्मेदारी होती है जिसे अभिनेत्री शिल्प सेटी ने बखो भी निभाया है उन्होंने स्लिम फिल्स के विज्यापन के 10 क्रोड के ओफर को केवल इसलिए मना कर दिया क्योंकि उन्हें प्रोडक्ट के परिणाम पर भरोसा नहीं था ये उनका परशंसनिय कदम है इसलिए मैं उनका अभिनन्दन करता हूँ दोस्तो पियम मोदी के फिट इंडिया मूवमेंट के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे दिजमें नीचे दिये कमेंट बोक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नई नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद